किशमिश खाने वाले जरूर सुने। पहला, पाचन में सहायता। किशमिश में फाइबर अच्छी मात्रा में होता है। पानी में भिगोने पर वे प्राकृतिक रेचक के रूप में कार्य करते हैं। भीगी हुई किशमिश का सेवन करने से कब्ज और मल त्याग आसानी से होने में मदद मिलती है। इससे पाचन तंत्र भी सुचारू रूप से कार्य करता है। अच्छे मल त्याग से कैंसर की संभावना कम हो जाती है। दूसरा, सूजन और अम्लता में। किशमिश के अंदर पोटाशियम और मैग्नीशियम अच्छी मात्रा में पाया जाता है, जिससे अम्लता को कम करने में मदद मिलती है। इससे शरीर में कहीं पर भी सूजन आई हो तो वो कम हो जाती है। तीसरा, एनीमिया का इलाज। इसमें आयरन होता है जो एनीमिया के इलाज में सहायक है। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स और कॉपर सामग्री लाल रक्त कोशिकाओं का निर्माण करते हैं। अगर आप भी एनीमिया से पीड़ित हैं तो किशमिश का सेवन जरूर करें। चौथा, रक्तचाप को प्रबंधित करने में पोटाशियम की मात्रा होने से शरीर में नमक की मात्रा का संतुलन बेहतर होता है, जो रक्तचाप नियंत्रण में मददगार है। एंटीऑक्सीडेंट आहार फाइबर का अच्छा स्रोत होने से रक्त वाहिकाओं के जैव रसायन को अनुकूल रूप में बदलता है। इससे रक्तचाप को कम करने में मदद मिलती है। पांचवा, दांत रोग के लिए किशमिश में पाया जाने वाला ओलिनोलिक एसिड दांतों की सड़न को रोकता है। किशमिश खाने से दांतों के कीटाणु दूर होते हैं और दांत स्वस्थ रखने में मदद मिलती है। जब बैक्टीरिया दांतों में बढ़ने लगते हैं, जिससे दांतों में कैविटी हो जाती है, किशमिश के सेवन से इन जीवाणुओं के बढ़ने पर रोक लगती है। किशमिश में कैल्शियम का भी अच्छा स्तर होता है, जो दांतों को छीलने से रोकने में मदद करता है। बोरान मौजूद होने से यह दांतों को सफ़ेद करने में भी मदद करता है। छठा, कोलेस्ट्रॉल नियंत्रण में। इसके नियमित सेवन से अच्छा कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है और ख़राब कोलेस्ट्रॉल कम होता है, जिससे हृदय स्वास्थ्य में सुधार होता है और रक्त के थक्के को बनने से रोकने में मदद मिलती है।
सातवां, हड्डियों के स्वास्थ्य के लिए। कुछ लोग शारीरिक रूप से बहुत कमज़ोर होते हैं। ऐसे लोगों को भीगी किशमिश के फायदे प्राप्त करने चाहिए, क्योंकि किशमिश में बड़ी मात्रा में बोरॉन होता है, जो हड्डियों के निर्माण के लिए महत्वपूर्ण है। कैल्शियम भी उच्च मात्रा में होने से शरीर में ताकत रहती है और हड्डियाँ मजबूत बनी रहती हैं। आठवां, त्वचा की देखभाल। किशमिश त्वचा के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। यह त्वचा की कोशिकाओं को क्षतिग्रस्त होने से बचाता है। रोज किशमिश का सेवन किया जाए तो त्वचा को पोषण मिलता है, जिससे त्वचा चमकदार हो जाती है और झुर्रियाँ आदि को रोकने में भी मदद मिलती है। किशमिश रक्त को शुद्ध करती है, जो पूर्ण रूप से त्वचा की सेहत के लिए अच्छी होती है। नौवां, इम्यूनिटी बढ़ाने में इसमें विटामिन बी और सी भरपूर मात्रा में होता है, जिससे प्रतिरक्षा प्रणाली मजबूत होती है। अगर प्रतिरक्षा प्रणाली मजबूत होगी तो शरीर में संक्रमण नहीं होगा, जिससे शरीर कई बीमारियों से दूर रहेगा और शरीर को बीमारियों से लड़ने की शक्ति भी मिलेगी। किशमिश के एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण और जीवाणुरोधी गुण संक्रमण के साथ ही कई तरह की बीमारियों से बचाते हैं। दसवां, स्वस्थ बालों के लिए। किशमिश बालों को सुंदर बनाता है। नियमित रूप से सेवन करने से बाल चमकदार होते हैं। बालों के झड़ने की समस्या को दूर कर बालों के विकास में सहायक है। काली किशमिश झड़ रहे बालों का उपचार करने में मदद करती है। काली किशमिश में विटामिन सी होता है, जो खोपड़ी की सूजन को रोकने और कोशिका क्षति को रोकने में सहायक है। सिर की खुजली, रूसी को भी किशमिश के सेवन से रोका जा सकता है।
ग्यारहवां, नींद के लिए। जो लोग अपर्याप्त नींद या अनिद्रा से पीड़ित हैं, उनमें सुबह खाली पेट किशमिश खाने के फायदे होते हैं, क्योंकि इसे नियमित खाई जाए तो शरीर का तनाव कम होता है। यह सही मानसिक शक्ति को बढ़ाने वाली होती है। इसमें सोडियम नहीं होता और पोटाशियम पाया जाता है, जिससे यह बेहतर नींद में मदद करता है। दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी और कौन सी जानकारी सबसे अच्छी लगी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।